All right guys, so, आज हम बात करेंगे कि a judge, कोई भी एक judge maintenance कितना grant कर सकता है, किसी भी case में, तो यार देखो, उसकी कोई limit नहीं है, जो judicial magic first class होता है, जो grant करता है, वो उसकी choice है, वो कितना भी grant कर सकता है wife को, अब वो depend करता है husband के income पे, और उसकी assets पे, उसका family background क्या है, उसकी social market value क्या है बहुत चीजे matter करती है, तो minimum तो होगा 500 वगरा, लेकि maximum कोई limit नहीं है, यानि कि wife को कितना भी maintenance आप दे सकते हैं, अब मान लोग कभी क्या होता है, जैसे wife को कुछ पसंद नहीं आता, तो अपर court में जाते हैं, फिर high court में जाते हैं, तो high court और supreme court होते हैं, इनके पास तो इत अपील में जा सकते हैं, रिवीजन में जा सकते हैं, वगरा वगरा, लेकिन अगर एक बार judge साब ने दे दिया, तो दे दिया, यही quality होती है, independent judiciary की, यह कोई SDM या DSP का order नहीं है, वो करवा दिया, वो करवा दिया, जैसे, यह judge साब है, और judge साब अपने उसके होते हैं, court के म पाने वाले time है, law students के लिए फायदा होगा, देखना जरूर, so, कितना भी सुना सकते हैं, कितना भी, even मैं आपको बताता हूँ, एक बार क्या होते है, case आया तो Supreme Court में, अब Supreme Court के पास ना यार, बहुत साई discretion पावर होती है, मतलब, उनना justice के लिए कहीं भी जा सकता है, किसी अब देखो, कहाँ देवर, कहाँ पती, तो depend करता है, तो अब वो दे रहा है, देना पढ़ रहा है, पहली दे दे देता, कोट से जान लेके देना पढ़ रहा है, यहनिकी, discretion पावर होती है, बहुत सारी, मतलब, बहुत तगड़ी वाली, कुछ भी कर सकते है, जस्टिस अच सुना सकते हैं, जस्टाब, वो डिपैंड करता है, अच्छे जाजन तो अच्छा सुनाइगे, और थोड़े बहुत खड़ी सवरूस है, तो अपने हिसाफ से सुनाइगे, होता है, कभी कोई फैमीन जाज होता है, कोई माई जो गिनिस्ट होता है, बहुत साही लिमिट नही अपने हैं, बहुत Dann करो है बहुत है, बहुत सुनाइगे, अच्या